हाय फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करेंगे कि आप Fssai का Licence online apply कैसे कर सकते हैं और अपना Fssai का लाइसेंस कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो बेसिकली जो Fssai का ये लाइसेंस है ये उन लोगों के लिए ज़रूरत पड़ती है जो फूड से रिलेटेड काम कर रहे हैं, चाहे आप डेयरी प्रोडक्ट बना रहे हैं या फिर कोई भी खाने पीने का सामान बना रहे हैं, बेच रहे हैं। इस केस में आपको इस लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। जनरली जो ठेले पे सब्जी बेचते हैं, जो पूड़ी वगैरह के स्टॉल वगैरह लगाते हैं या फिर किसी का रेस्टोरेंट वगैरह है, होटल है, तो उन सारे लोगों को इस लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। साथ ही यहाँ पर जो डेयरी प्रोडक्ट जैसे दूध का, दही का, पनीर का, ये सारे काम करते हैं, उन लोगों के लिए भी ये लाइसेंस कंपलसरी कर दिया गया है। तो आज की इस video में मैं आपको एक रेस्टोरेंट का लाइसेंस अप्लाई करने की प्रोसेस बताऊंगा। बाकी सारे लाइसेंस अप्लाई करने की प्रोसेस जो है सेम रहेगी। तो video में लास्ट तक बने रहिए, आप Fssai का लाइसेंस जो है प्राप्त करने की पूरी प्रोसेस इस video में सीख जाएंगे। तो सबसे पहले आपको Fssai का लाइसेंस अप्लाई करने के लिए इस वेबसाइट को ओपन करना है। वेबसाइट का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन ही मिलेगा apply for new licence registration, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, जनरल, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट या फिर सी पोर्ट। तो यहाँ पर आप किसी नॉर्मल जगह पर काम करते हैं तो यहाँ पर जनरल ही रहेगा। तो हमारा जो लाइसेंस है जनरली रहने वाला है, तो हम जनरल पर क्लिक कर देंगे। जनरल पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें कई सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे, manufacturing, trade, retail, food services, government agency और हेड ऑफिस। तो यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग जैसे किसी का बनाने का काम है, कोई जैसे मान लीजिए डेयरी प्रोडक्ट ही बना रहा है, जैसे पनीर बनाने का काम है, दही बनाने का काम है, तो नीचे यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग के अंडर ही आपको सब कैटेगरी देखने के लिए मिलेंगी, dairy unit, vegetable oil, meat processing unit. तो ये सारी चीज़ें जो है मैन्युफैक्चरिंग में रहती हैं, जिनका मेन जहाँ जिसे बोल सकते हैं प्राइमरी वर्क जो है। उसके बाद केवल आपका खरीदने और बेचने का काम है, तो यहाँ पर ट्रेड या फिर रिटेल में जाएंगे। उसके बाद आपका फूड सर्विसेज से रिलेटेड काम है, जैसे आप पूड़ी वगैरह का ठेला वगैरह लगाते हैं, भटूरे का ठेला वगैरह लगाते हैं, या फिर आपका कोई छोटा मोटा रेस्टोरेंट है, तो वो सारे फूड सर्विसेज में आ जाएंगे। तो हमें यहाँ पर अपना फूड सर्विसेज के लिए अप्लाई करना है, तो हम फूड सर्विसेज पर आ जाएंगे। उसके बाद हमें नीचे यहाँ पर कई तरीके के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है, अगर आप कोई ठेला वगैरह लगाते हैं सब्जी का या फिर नॉर्मली कोई ठेला वगैरह लगाते हैं, आपका चलने फिरने का काम है, तो यहाँ पर आपको हॉकर सिलेक्ट करना है। अगर आपको समझ में नहीं आता आप जो काम करते हैं वो किस कैटेगरी में आएगी, तो एक एक करके आप क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर कई सारी डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं आपका जो काम है किस कैटेगरी में आता है। तो हमारा यहाँ पर रेस्टोरेंट में नहीं आता, हमारा ढाबा है। तो यहाँ पर फूड वेंडिंग स्टेबलाइजेशन पे हमने क्लिक किया तो इसमें हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा ऑप्शन। तो फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा यहाँ पर ढाबा का दिया हुआ है। तो हमारा जो रजिस्ट्रेशन है फूड वेंडिंग स्टेब्लिशमेंट में ही होगा, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें अपना टर्नओवर सिलेक्ट करना है। हमारा जो टर्नओवर है बारह लाख से ऊपर रहता है साल का या फिर बारह लाख तक ही रहता है। जो भी रहता है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद जो हमने कैटेगरी सिलेक्ट की है वो आ जाएगा। साथ ही यहाँ पर हम रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर लाइसेंस कैटेगरी रजिस्ट्रेशन आ जाएगा। क्लिक या टू प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको कंपनी या फिर एप्लीकेंट का नाम दर्ज कर देना। तो मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर दूँ, अगर आपकी जो दुकान है किसी और नाम से तो यहाँ पर आपको अपनी दुकान या फिर जो अभी आपका ढाबा रेस्टोरेंट जो भी होता है उस नाम को यहाँ पर दर्ज करना। आप यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम दर्ज ना करें। अगर आपका जो है इंडिविजुअल वर्क है, आप केवल अपने ही नाम से है तो यहाँ पर आप एप्लीकेंट का नाम दर्ज कर सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको डेजिग्नेशन में सिलेक्ट करना है, इंडिविजुअल है, पार्टनरशिप में है, प्रोप्राइटरी में है या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी है, तो उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप सिंगल बंदे हैं तो यहाँ पर आपको इंडिविजुअली सिलेक्ट करना है। उसके बाद अब यहाँ पर आपको अपना जहाँ पर बिजनेस लोकेटेड है वो एड्रेस डालना है। आपका आधार में एड्रेस अलग हो सकता है, लेकिन यहाँ पर आपको अपनी बिजनेस डिटेल्स देनी है। तो आपको एड्रेस जो है जहाँ पर आप ठेला वगैरह लगाते हैं या जहाँ भी आपका ढाबा रेस्टोरेंट है वो एड्रेस यहाँ पर दर्ज कर देना है आपको। अब यहाँ पर अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपको देना है। अगर आपका बिजनेस का एड्रेस और आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आपको यस कर देना है, नीचे वाला एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। हमारा अलग है तो अलग से अपने एड्रेस को फिल करेंगे। उसके बाद अब हमें ऑनर की कॉन्टैक्ट डिटेल्स देनी होगी। तो इसमें सबसे पहले Mobile number को यहाँ पर दर्ज करेंगे, ईमेल आईडी दर्ज करेंगे और यहाँ पर हमें एक कॉन्टैक्ट पर्सन की डिटेल्स देनी होगी। तो यहाँ पर आप कोई भी एक कॉन्टैक्ट बंदा जो आपके बिजनेस के आस पड़ोस में जो भी बिजनेस कर रहा है उसका आप यहाँ पर नाम, उसका एड्रेस और उसका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर कॉन्टैक्ट पर्सन डिटेल्स में फिल कर देंगे। तो यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स को फिल कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपने फूड की कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप एक से ज़्यादा कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो लिस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आपके काम से रिलेटेड कई सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जो जो भी काम आप करते हैं उसे सिंपली यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे एंड सेव एंड ऐड पर क्लिक कर देंगे। उसके साथ ही यहाँ पर आपका कोई दूसरा प्रोडक्ट भी है तो उसे भी आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसी तरीके से आपके जितने भी प्रोडक्ट आते हैं इस लिस्ट में उन सबको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर यहाँ पर आपको किसी फूड सेफ्टी मित्र ने आपको इंकरेज किया है ये सर्टिफिकेट बनवाने के लिए तो उनके यहाँ पर आप डिटेल्स दे सकते हैं, अदरवाइज आप ऐसा ही छोड़ देंगे। उसके बाद सीधे आपको अदर डिटेल्स में आ जाना है। इसमें आपको अपने बिजनेस की स्टार्टिंग डेट यानी जब आपने अपना बिजनेस इस्टेब्लिश किया था उसकी डेट को फिल कर देना है। अब यहाँ पर आपको वाटर सप्लाई सिलेक्ट करनी है कि वाटर सप्लाई है जो आपकी पब्लिक है, प्राइवेट है या फिर अदर है। तो खुद का अगर आपका पानी होता है नॉर्मली तो आपको प्राइवेट सेलेक्ट करना है। किसी सरकारी नल वगैरह से अगर आप पानी लेते हैं तो यहाँ पर आपको पब्लिक सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप क्या जो काम कर रहे हैं आप उसमें किसी तरीके की कोई इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है, जैसा आप खाना वगैरह बना रहे हैं उसमें किसी भी तरीके की कोई इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है होती है तो यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर नो रहने देंगे। सारे डिटेल्स को एक बार ध्यान से चेक करेंगे और सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब हमें यहाँ पर अपनी साइन अप डिटेल्स देनी होगी, क्योंकि हम जब रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर अपना साइन अप भी करना होगा, क्योंकि जब हम सर्टिफिकेट डाउनलोड करेंगे तो उस टाइम हमें सेम आईडी से लॉगिन करना होगा, तभी हम अपना सर्टिफिकेट जो है डाउनलोड कर पाएंगे। तो साइन अप करने के लिए हमें सबसे पहले अपनी ईमेल आईडी दर्ज करनी है। ईमेल आईडी दर्ज करने के बाद यहाँ पर आपको अपना Mobile number दर्ज करना है और यहाँ बिलोंग टू में आपको सेल्फ सिलेक्ट कर लेना है। Secondary contact secondary contact details में आपको कुछ भी दर्ज नहीं करना है।
उसके बाद यहाँ पर जो आपकी लॉगिन आईडी है ऑटोमेटिक आएगी, इसमें आपको कुछ फिल नहीं करना है। यहाँ पर आपको एक पासवर्ड बना लेना है। लॉगिन आईडी का आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि सेम लॉगिन आईडी से हमें बाद में लॉगिन करना होगा अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए। पासवर्ड आप एक अल्फान्यूमेरिक बना लीजिए, इस पासवर्ड को आपको याद रखना है। तो आईडी पासवर्ड से इसी से आप लॉगिन करके अपना सर्टिफिकेट बाद में डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा को फिल करना है और नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपका एक वेरिफिकेशन कोड ईमेल आईडी और मोबाइल पर भेजा जाएगा। कोई भी कोड को यहाँ पर दर्ज करेंगे और सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपकी जो लॉगिन आईडी है सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली डॉक्यूमेंट अपलोड वाले सेक्शन पर रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको पर्सन है जिनका आप सर्टिफिकेट अप्लाई कर रहे हैं, जो ऑनर है उसके, उनका फ़ोटो अपलोड कर देना है। फ़ोटो यहाँ पर आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको एक आईडी प्रूफ अपलोड करना होगा, जिसमें आप आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं। अगर आपका बिजनेस रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट होता है, आपके पास कोई एनओसी वगैरह होती है या आपका कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह होता है, तो उसे भी आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, अदरवाइज ये कंपलसरी नहीं है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन को सिलेक्ट करना है और यहाँ प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में डिटेल्स फिल की है वो यहाँ पर आ जाएगी। तो एक बार सारी डिटेल्स को ध्यान से चेक कर लें। अगर आपकी सारी डिटेल्स ठीक है तो बैक आपको आना है और यहाँ पर आपको अपना पेमेंट मेथड सिलेक्ट कर लेना है, किस मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगा आप रेजर पे को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे रेजर पे को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो जीएसटी नंबर को फिल करेंगे, अदरवाइज इसे ऐसा ही छोड़ देंगे। हमारा जो सर्टिफिकेट की फ़ीस जो है टोटली सौ रुपये रहेगी, क्योंकि हम एक साल के लिए अप्लाई कर रहे हैं। आप चाहें तो दो या तीन साल के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा स्टार्टिंग में आप एक साल का ही सर्टिफिकेट अप्लाई कीजिए। उसके बाद हमें डायरेक्टली पे पर क्लिक कर देना है। पे पर क्लिक करने के बाद हमारा यहाँ पर Mobile number आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करेंगे और नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। हमारा पेमेंट पोर्टल ओपन हो जाएगा। कार्ड की डिटेल्स डाल के पेमेंट कर सकते हैं इंटरनेट बैंकिंग से और यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर डेबिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं। पेमेंट करने के बाद हमारा एप्लीकेशन का जो फॉर्म है कुछ इस तरीके का आ जाएगा। अब इसे सिंपली आपको प्रिंट कर लेना है और संभाल के रख लेना है। अब यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका जो सर्टिफिकेट है online अप्लाई हो चुका है। अब हो सकता है आपके एरिया के जो फूड इंस्पेक्टर हैं वो आपसे कांटेक्ट करें या डायरेक्टली आपका जो सर्टिफिकेट है इशू कर दें। सर्टिफिकेट इशू होने में आपके सात से आठ दिन लग सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके का इशू आता है तो आप अपने एरिया के फूड इंस्पेक्टर से बात कर सकते हैं। तो इस video में फिलहाल इतना ही। I hope आपको video में बताई पूरी जानकारी अच्छे समझ में आ गई होगी। कुछ भी समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस सर्टिफिकेट को बनने के बाद हम इसे डाउनलोड कैसे करेंगे, इसके ऊपर हमारी नेक्स्ट video आएगी जिसमें आप डाउनलोड करने की प्रोसेस को सीख सकते हैं। इस video में फिलहाल इतना ही। video pasand aayi video को like करें। ऐसी और वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें।